नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य पंडित मुकेश भास्कर शास्त्री आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग कार्तिक मास को कार्तिकेय स्वामी से क्यों जोड़ा गया है, इस पर परिचर्चा कर रहे हैं। कार्तिक मास जो दामोदर मास और अमृत मास कहा गया है, जो अपने आप में पुण्यदायी और अक्षय फल देने वाला है। कार्तिक मास में जो लोग भी साधना करते हैं, जप करते हैं और पूजन करते हैं, वह अक्षय फल देने वाला होता है। कार्तिकेय भगवान, कार्तिकेय स्वामी जब वृतासुर का वध किए थे तो वह भी कार्तिक मास में ही हुआ था। धन्वंतरी जी का जो समुद्र मंथन के समय, अमृत मंथन के समय जब अवतरित हुए थे, अमृत लेके निकले थे, तो वह उस समय भी कार्तिक मास ही था। तो सारे का रहस्य कार्तिक मास से ही जोड़ा गया। भगवान नारायण का प्रादुर्भाव होता है उस समय शयन से जागते हैं, वह भी कार्तिक मास में ही होता है। इसका एक पौराणिक कथा है। स्कंद पुराण में कार्तिकेय मास के बारे में कार्तिकेय जी से भी बहुत सुंदर परिचर्चा किया गया है और विष्णु पुराण, नारद पुराण में भी इसका परिचर्चा किया गया है। सबसे पहली बात तो सुनिए, भगवान नारायण जब वैकुंठ में बैठे हुए थे तो वहां पर में इंद्र देवता का आगमन होता है। इंद्रदेव वहां जाके बिलख रहे हैं। भगवान नारायण पूछते हैं क्या बात है? इंद्र देवता कहते हैं उधर क्या होता है, शुक्राचार्य जी थे, प्रहलाद के पुत्र का नाम था विरोचन। हिरण्यकश्यपु के बारे में आप लोग जानते हैं। हिरण्यकश्यपु के पुत्र का नाम था प्रहलाद और प्रहलाद के पुत्र का नाम था विरोचन। विरोचन के पुत्र का नाम राजा बलि, जो प्रतापी राजा हुए और गुरु के भक्त थे। उनके गुरु शुक्राचार्य जी एक दिन बताए, यदि अपने जीवन काल में आप 100 यज्ञ यदि कर लेते हैं तो आपको इंद्रलोक प्राप्त हो जाएगा, इंद्र का आसन को आप जीत लेंगे, देवताओं के आप राजा बन जाएंगे। राजा बलि बोले गुरुदेव ठीक है। तो 99 को यज्ञ हो गया, 99 यज्ञ को संपन्न कर लिया। जब 100वां यज्ञ था तो 100वां यज्ञ शुरू होने ही वाला था तो इंद्रदेव चिंतित हो गए। देखिए एक रचनात्मक चीज आपको बता रहे हैं। मनुष्य एक मनुष्य के द्वारा जो है, मनुष्य अपने पुण्य कर्म के द्वारा, अपने अक्षय पुण्य फल के द्वारा वो ब्रह्मलोक तक जा सकता है, ब्रह्मपद को प्राप्त कर सकता है, इंद्रलोक को प्राप्त कर सकता है। तो इंद्र देवता जो है वह भी डरते रहते हैं मनुष्य के कर्म से। तभी तो आप जानते हैं हमारे वेद शास्त्र में कहा गया है, जितने भी बड़े बड़े तपस्वी ऋषि मुनि साधना करते थे तो वहां पर हम अप्सरा वगैरह को भेजते रहते थे किस प्रकार जो है उनका साधना भंग हो जाए, नहीं तो डरते थे जो कहीं पुण्य के फल से, पुण्य के प्रभाव से मेरे लोक का राजा न बन जाए, देवलोक के राजा न बन जाए, मेरा आसन न छीन ले। इसलिए वो हमेशा वो चिंतित रहते थे। तो चिंता के विषय यही था। वो चले गए वहां पर मैं बैकुंठ। भगवान नारायण से कहते हैं, प्रभु हम बड़ी समस्या से ग्रसित हैं। भगवान बोलते हैं क्या बात है, देवलोक के राजा होकर फिर भी चिंतित। वो कहने लगते हैं ऐसे ऐसे राजा बलि का सोमा यज्ञ आरंभ होने वाला है, कहीं अगर सोमा यज्ञ उसका संपन्न हो गया गुरु शुक्राचार्य जी के देख रेख में, तो निश्चित तौर पर जो है मेरा इंद्रासन समाप्त हो जाएगा, इंद्रलोक से हमको हटना पड़ेगा, वो इंद्रलोक के राजा बन जाएंगे। भगवान नारायण कहते हैं जो आदमी पुण्य करेगा, जो कर्म करेगा, उसको तो फल प्राप्त होगा ही, चाहे वो देवता हो या राक्षस हो, चाहे वो मनुष्य हो। वह राक्षस हो के भी अगर मान लीजिए स्व यज्ञ कर रहे तो पुण्य का कार्य कर रहा है, तो उसको तो स्वर्गलोक के राजा बनना ही है, इसमें कोई बड़ी बात तो है नहीं। भगवान नारायण से इंद्र देवता कहते हैं लेकिन वो तो है राक्षस, उसकी प्रवृत्ति तो आसुरी है, उसका कार्य क्षेत्र तो आसुरी है, तो कहीं ना कहीं देवताओं को ताड़ना करेगा वो। और हमारा जो सृष्टि है, भगवती का रचना किया हुआ जो सृष्टि है, भगवान आपके द्वारा जो रचित ये सृष्टि है, उसमें उथल पुथल होने लगेगा। भगवान नारायण आश्वासन देते हैं, इंद्र देवता वहां से चले जाते हैं। अब वो अदिति के गर्भ से बावन रूप होकर के जो है, बौना के रूप होकर के, गांठ वगैरह पूरे शरीर में उनका होता है, छोटा छोटा हाथ पैर वगैरह करके, और वहां चले जाते हैं बावन रूप में, बावन भगवान के रूप बन करके। और वहां जा करके सेनापति सब आते हैं, क्या बात है महाराज? वो कहते हैं कि हम ब्राह्मण देवता हैं, ब्राह्मण हैं और हमको दान लेने के लिए आए हैं, क्योंकि सुनते हैं जो आपका जो राजा हैं वह दान दे रहे हैं और मनोवांछित दान दे रहे हैं, तो आज हम भी कुछ दान लेने के लिए आए हैं। तो सेनापति कहते हैं बोलिए आपको क्या चाहिए? बोले नहीं, आपसे हमको नहीं चाहिए। बोले तो किससे चाहिए? बोले महाराज से चाहिए। सेनापति जाके महाराज को कहते हैं महाराज ऐसे ऐसे बात है। महाराज कहते हैं कुछ दे के भेज दो। बोले नहीं नहीं, आपसे लेना चाहते हैं। वो आ जाते हैं, वहां के कहते हैं हे ब्राह्मण देवता, बोलिए क्या चाहिए हमसे? तो बावन भगवान कहते हैं हमको कुछ नहीं, 3 डेग पृथ्वी चाहिए। कहीं कहीं 2.5 डेग का भी चर्चा है, लेकिन 3 डेग पृथ्वी। बोले 3 डेग पृथ्वी लेकर आप क्या कीजिएगा? बोले यज्ञशाला बनाना है। बोले यज्ञशाला में क्या करना है? बोले हवन करनी है। तो पहले राजा बलि जोर से ठहाका मार के हंसने लगता है। उनको आश्चर्य होता है, एक तो छोटा छोटा हाथ पांव और उसमें भी 3 डेग पृथ्वी लेना है, तो कोई राजपाट ले लो, कोई लोक दे देते हैं, कई भूमि दे देते हैं, गौ हाथी दे देते हैं, अप्सराएं दे देते हैं, जो हमारे साथ बड़े बड़े जो है जो चीज मांगे वो हम दे देंगे। लेकिन वो ब्राह्मण देवता जो हैं वो कहते हैं नहीं, ब्राह्मण को संतोषी होना चाहिए और हमें सिर्फ 3 डेग पृथ्वी ही चाहिए। अंत में बोलते हैं ठीक है हम दे देंगे। तो कहते हैं संकल्प कीजिए। शंख मांगा गया, शंख में जल भरा गया, उसमें कुशा डाला गया और उसके बाद सुपारी द्रव्य डाल करके, गंगा जल डाल करके संकल्प कर ही रहते हैं। तब तक में उनके गुरुदेव आ जाते हैं शुक्राचार्य जी। शुक्राचार्य जी आके कहते हैं कि राजा बलि ये तुम क्या कर रहे हो? बोले क्या गुरुदेव? बोले इधर आओ। एक साइड में ले जाके और शुक्राचार्य जी समझाते हैं ये कोई और नहीं भगवान नारायण हैं।
सृष्टि के रचयिता हैं, पूरे ब्रह्मांड के नायक हैं, और इनको आप यदि दान दे दोगे तो तेरा सृष्टि ही समाप्त हो जाएगी, तुम्हारा जितना राजपाट है सब समाप्त हो जाएगा, तुम्हारा सारे राजपाट को जो है वो हरण कर लेंगे, ले लेंगे। अब इतना समझाने के बाद भी राजा बलि नहीं मानता है। वो कहते हैं कि गुरुदेव, अगर भगवान नारायण मेरे द्वार पर में आए हैं तो इससे बढ़कर और गर्व की बात क्या होगी। हम वचन दे दिए हैं, वचन से मिथ्या नहीं हो सकते हैं। जो झूठ बोलता है संसार में, नाना प्रकार का अपशब्द बोलते हैं, इधर उधर की बातें करते हैं, उसका स्त्रीहीन हो जाता है। स्त्री का मतलब लक्ष्मी ही नहीं, धन ही नहीं होता है। स्त्री का मतलब ऐश्वर्य, प्रसिद्धता, मुख पर तेज, वचन में तेज, किसी के ऊपर प्रभाव जमाना, ये सारे चीज उसका नष्ट हो जाता है। झूठ बोलने वाले व्यक्ति के घर में लक्ष्मी का निवास कभी नहीं होता, और यदि लक्ष्मी होती भी है तो उसका धन भी इधर उधर में चला जाता है। तो इसलिए हम संकल्प कर चुके हैं तो हम झूठ बोल नहीं सकते हैं। बार बार गुरु जी को मना करने के बाद भी राजा बलि नहीं मानते हैं और भगवान नारायण से कहते हैं बिल्कुल जो है सो आप हे ब्राह्मण देवता आप अपना दान ले लीजिए। संकल्प करते हैं, संकल्प करते वक्त जल को पृथ्वी पर गिराना होता है विनियोग के लिए, अब जल पृथ्वी पर गिर नहीं रहा। तो राजा बलि कहते हैं हे ब्राह्मण देवता जल क्यों ना संग से गिर रहा है? वो बोले संग से जल गिर जाएगा। वो जो उसमें कुशाक दिया हुआ था तो जहां से जल गिरने वाला होता तो उसी कुशा से उसमें छेद कर दिए। जैसे छेद कर दिए तो मक्खी के रूप में शुक्राचार्य जी उस जल गिरने वाले स्थान पर बैठ गए थे। जो जल गिरेगा ही नहीं तो संकल्प नहीं होगा, लेकिन जैसे कुशा लगा उनका आंख फूटा, वहां से वो भाग गए। इसीलिए देखिएगा शुक्राचार्य जी का एक आंख फूटा हुआ है। अब वहां से वो भाग गए और इधर जल गिरा, संकल्प हो गया, वही होना था जो शुक्राचार्य जी पहले बताए। विराट रूप में आ जाते हैं भगवान नारायण, अब पूरे पृथ्वी को नाप लेते हैं, स्वर्ग लोक पाताल लोक सारे नप जाता है। अंत में हंसने लगते हैं, कहते हैं तुम्हारा वचन मिथ्या हो गया। भगवान नारायण की ये वचन सुनकर राजा बलि कहते हैं क्यों प्रभु? बोले दो डेग में तो पूरे ही समाप्त हो गया, तो कुछ रहा ही नहीं, तो तीसरा तो तुम्हारा मिथ्या हो जाएगा, तो तुम्हें मैं श्रापित कर दूंगा। तो वो हंसने लगते हैं, वो कहते हैं नहीं, आपको सिर्फ राजपाट हमरा ले लिए हैं, मेरा शरीर तो आपको दान में हम अपना नहीं दिए हैं, तो मेरा तीसरा डेग मेरे सिर पर रख दीजिए, मेरे पीठ को नाप लीजिए। जैसे उनके पीठ पर रखते हैं तो पाताल लोक में वो चला जाता है। भगवान नारायण बहुत प्रसन्न होते हैं, रोने लगते हैं, उनके आंखों से अश्रुधारा बहने लगता है, कहते हैं वर मांगो। और उधर राजा बलि भी उसकी आंखों से भी अश्रुधारा निकलने लगता है, वो वर नहीं मांगता है। तो भगवान नारायण अनायास ही, जब देखिएगा हमारे व्यवहारिक घर में भी देखते हैं, जब पिता प्रसन्न हो जाते हैं पुत्र पर में तो देते हैं ये कार्य कर लो, वो नहीं कहते हैं ले लो ये भी ले लो ये भी ले लो, सोचते हैं कितना लुटा दें धन इसके ऊपर जो है। ठीक उसी प्रकार भगवान नारायण अपने भक्तों को कहते हैं जितना लेना चाहो ले लो। तो भगवान नारायण वहाँ पर में रोते रहते हैं, बिलखते रहते हैं, और वो उसी अवस्था में कहते हैं मांगो क्या मांगते हो, जब नहीं मांगता है तो कहते हैं जाओ तुमको हम आज वरदान देते हैं, तू अजर अमर हो जाओ। राजा बलि को ऐसे वरदान प्राप्त होता है जो अमोघ है।
जो संसार के लिए दुर्लभ है। अजर अमर का वरदान उनको मिल जाता है। फिर भगवान नारायण कहते हैं कुछ तो मांग लो तुम अपने मुख से। वह मांगने में पुनः देरी करता है तो कहते हैं दूसरा वरदान हम देते हैं जो जाओ तुम स्वर्ग लोक प्राप्ति करने के लिए सोमा यज्ञ कर रहा था, हम आज पताल लोक के राजा तुमको बना देते हैं, तुमको पताल लोक का जो है सिंहासन का तुम राजा हो गया, अब तो कुछ मांगो। जैसे ही दो बार उसको मिलता है कि राजा बलि कहते हैं भगवान ठहर जाइए, अगर हमको कुछ मांगने के लिए कहते हैं तो जब आप राजपाट दे दिए, राजा बना दिए, और उसके बाद जो है दीर्घायु भी हो गए, अनंत काल तक मेरी आयु रहेगी, तो आप जो है एक वरदान दीजिए। किसी का राजपाट बढ़िया कब चलता है? जब उसका सेनापति बढ़िया होता है, द्वारपाल बढ़िया होता है। जैसे भगवान नारायण का द्वारपाल है जय और विजय। तो राजा बलि कहते हैं भगवान नारायण से, हे भगवान मुझको यदि देना चाहते हैं तो मेरा आप द्वारपाल बन जाइए। क्यों? क्योंकि द्वारपाल बन जाने के बाद यदि भगवान नारायण द्वारपाल के रूप में रहेंगे, गेट कीपर रहेंगे, गेट की रहेंगे, तो चादर तान के एकदम शांतित होकर शयन करेंगे, कोई उनको जो है किसी तरह का भय नहीं है। किसी राजा महाराजा उसके ऊपर आक्रमण कर दे इसका कोई भी जो शंका नहीं है। इसलिए वो वरदान स्वरूप में वो मांग लेता है। मांगने के बाद अब क्या था, भगवान नारायण वहां वचनबद्ध हो गए, वहां पर द्वारपाल बन गए। यहाँ पर जैसे ही मैया लक्ष्मी को इस बात का ज्ञात हुआ, मैया वैकुंठ में देखती हैं भगवान नारायण नहीं है तो पता लगा है, तो बिलखने लगी, उदास हो गई। सारे देवी देवता के पास जाते हैं, कोई उपाय कीजिए। बोले इसका तो कोई उपाय नहीं, भगवान नारायण का वचन ये तो मिथ्या नहीं हो सकता, और ये द्वारपाल होने का वचन दे दिए हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं। तो मैया लक्ष्मी जब देखती हैं जो कोई उपाय नहीं है तो चली जाती हैं राजा बलि के यहाँ, एक साधारण रूप में, स्त्री के रूप में वहां जाकर रोने लगती हैं। वहां पर मैं राजा का जैसे ही आवाज़ सुनाई पड़ता कोई स्त्री रो रही है तो सेनापति को बुलाते हैं, बोले कौन रो रहा है, क्या बात है? वो कहती है एक महिला कोई रो रही है। बोले बुलाइए। महिला वहां पर मैया लक्ष्मी आ जाती हैं, भेष उनका बदला हुआ है। और उसके बाद जो है राजा बलि पूछते हैं बहन क्यों रो रही हो? तो मैया लक्ष्मी कहती हैं, यानी वो रूप जो बदली हुई है, वो कहती हैं कि आज रक्षाबंधन का त्यौहार है और सभी लोग अपने भाई को राखी बांध रहे हैं, मेरा कोई भाई नहीं, इसीलिए हम रो रहे हैं। अब वहां पर मैं राजा बलि भावुक हो जाता है, बोले कोई बात नहीं है, मैं तुम्हारा भाई बन जाता हूं, आप हमको राखी बांध दीजिए। मैया लक्ष्मी तो यही चाह रही थी, तुरंत राखी निकाली और बांध दी। तो हमारे शास्त्रों में परंपरा है, यदि बहन राखी बांधती है भाई को तो भाई मुंह महंगा वर देते हैं, जो बहन चाहती है वो देना चाहती है, जो सामर्थ्य के अनुकूल रहे, अनुसार रहे, वह देना चाहिए। तो वहां पर राजा बलि तो महाराज हैं, उनके लिए क्या ये है, बोले जो मांगोगी वही देंगे। तो लक्ष्मी मैया कहती हैं आप एक काम कीजिए, आप भी संकल्प कीजिए। तो उस समय शंख आता है, फिर उसमें जल डाला जाता है, फिर संकल्प करते हैं जो ठीक है आप जो मांगोगे वही हम दे देंगे। तो मैया लक्ष्मी कहती हैं आप देना चाहते हैं तो आप द्वारपाल हमको दे दीजिए।
अब जैसे ही द्वारपाल की बात हुई तो राजा बलि वहां पर में जो है बिलखने लगता है, वहां उदास हो जाता है, इतना सुंदर द्वारपाल और ऐसे समस्या, अब क्या हो। चूंकि राजा बलि भी वचन हार चुका था, अब उनको देना है। अब भगवान नारायण भी वचन हार चुके थे जिनके यहाँ द्वारपाल बनना है। अब भारी समस्या, इसका निदान कैसे हो। सारे देवी देवता एकत्रित हो जाते हैं वहां पर में, स्वर्गलोक में एक तरह समझिए जो बैठकी लग जाता है, सारे लोग आते हैं। अंत में इस निर्णय पर पहुंचते हैं, जो भगवान नारायण इनको वरदान दिए हुए हैं, वचनबद्ध हैं, तो उनके यहाँ तो द्वारपाल बन के इनको रहना ही होगा। और राजा बलि भी इनको वरदान जो है सो दिए हैं, राजा बलि भी जो मैया लक्ष्मी द्वारपाल जो है सो मैया लक्ष्मी को प्राप्त होगा, तो उनके पास रहना ही है। तो अंतिम में ये निर्णय निकला जो साल भर में यानी 12 मास में 4 मास जो होता है, आषाढ़ शुक्ल पक्ष में एकादशी के दिन, जिस दिन देवशयनी एकादशी होते हैं, उस दिन संसार के लिए जो है वो भगवान नारायण शयन में चले जाते हैं। लेकिन वास्तविकता में वहाँ पर मुँह चले जाते हैं राजा बलि का पाताल लोक में, वहाँ वो आपका द्वारपाल बन जाते हैं। और ये जो कार्तिक अभी जो मास आरंभ हो गया आज से, तो ये आपका देवउठान एकादशी जो होता है कार्तिक शुक्ल पक्ष में, छठ पर्व के जस्ट बाद जो है, उससे उसी दिन भगवान नारायण का जागरण होता है। वो शयन अवस्था से जागृत होते हैं और उसके बाद जो है फिर अपना सृष्टि का जो है कार्यभार वो देखते हैं। तो माता लक्ष्मी अपने मान लीजिए ज्ञान से, बुद्धि से, ऐश्वर्यादि से और विवेक के द्वारा जो है पुनः भगवान नारायण को प्राप्त करती हैं। और वहाँ पर 4 चतुर्मास होता है, चतुर्मास तक भगवान नारायण जो है वहाँ पर में द्वारपाल बन के रहते हैं और 8 मास तक इस सृष्टि का जो है पालन करते हैं। ये एक पौराणिक कथा है। एक और कथा आपको बताते हैं जो बड़ी मार्मिक है। मार्मिक कथा यह है जो कि जब आप भगवान नारायण इस सृष्टि के पालक हैं, मैया लक्ष्मी उनको साथ निभाती हैं। बिना लक्ष्मी का आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। देखिए संसार में अगर लक्ष्मीहीन व्यक्ति हो तो वह व्यक्ति कितने ही सुंदर हो, कितनों ऐश्वर्यादि से परिपूर्ण हो, उनके शरीर पर तेज हो, वो स्त्रीहीन ही माना जाता है। लक्ष्मी के बिना जीवन की परिकल्पना करना जो है बिल्कुल निस्वार है, हो नहीं सकता है। तो लक्ष्मी का तो प्राप्ति करना ही होगा। अब देखिए ये पौराणिक कथा क्या है इस जगह पर में। सबसे पहली बात यह है, ये संसार का पालन करता भगवान नारायण है और भगवान नारायण पालन करते हैं। अब होता क्या है, जब वहां पर द्वारपाल बन जाते हैं, ध्यान दीजिएगा बड़ी मार्मिक बात है, भगवान नारायण वहां द्वारपाल हो जाते हैं तो फिर संसार को देख रेख कौन करेगा?
तो अंत में भगवान नारायण देवाधिदेव महादेव भोलेनाथ को सौंप के जाते हैं, मेरे एब्सेंट में आप जो है पालनकर्ता भी हैं। तो आप देखिएगा सावन मास जो है भोलेनाथ का मास माना गया है, शिव का मास माना गया है। और शिव तो बेचारे बैरागी हैं, उनको इस सबसे संसार से क्या लेना देना है। तो वो किसी तरह जो है सावन मास को चलाते हैं और अंत में सावन के बाद आ जाता है भादो। जैसे ही भगवान नारायण का कृष्ण रूप में अवतरित होते हैं तो कहते हैं आप इस संसार का देख रेख कीजिए। और देख रेख करने के बाद जो है उस समय भगवान कृष्ण रूप में फिर से पालन करते हैं। भगवान किसी तरह भादव मास तक चलाते हैं और भादव मास के कहते हैं ये हमारे बस की बात नहीं है, और विश्वदेव को दे देते हैं जो पितृ का हेड होता है। 15 दिन तक आप जो पितृपक्ष देखते हैं वो विश्वदेव चलाते हैं। उनके बाद माता जी का आगमन होता है, माता देखरेख करती हैं, सृष्टि का पालन करती हैं। और जैसे ही आश्विन जो है समाप्त होता है, कार्तिक में भगवान नारायण जागते हैं, उसी समय मैया पुनः सौंप देती हैं आपका जो है ये सृष्टि और आप संभालिए। ये पौराणिक अद्भुत कथा है जो एक मार्मिक पद देने वाला है। मेरा ये कथा विशेषांक आपको कैसा लगा जरूर बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।